देखिए मैडम, हमारे देश ने अपना स्टेबल रेट अचीव कर लिया, अब इसकी population ग्रोथ कोई प्रॉब्लम नहीं है।
दो तीन सवाल और लेते हैं, रुक जाइए।
मेरा कि सर आप कह रहे हैं कि संघ क्या है और संघ को किसने सर्टिफाई करा है। संघ वो है जो 24 घंटे राष्ट्र की उन्नति के लिए सोचती है। संघ नशा है देशभक्ति का, जो गद्दारों को चढ़ेगा नहीं और देशभक्तों का उतरेगा नहीं।
आप, आपका नाम क्या है?
कुशाग्र गौड़।
कुशाग्र गौड़, आप क्या करते हैं?
BJMC first year.
जय हिंद जय भारत दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाल सब्सक्राइब को टच कर लाइक कर दें और घंटे के निशान को टच कर ऊपर की बेल ऑन कर लें।
एक ऐसी debate जिसको समझ एक आम भारतीय का खून खौल जाए, और वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा।
मेरा क्वेश्चन जो aimim के नेता है, इसी बिल लेके आती है, जैसे सीएनआरसी का बिल लेके आई थी, उसमें इन्होंने मुस्लिम को रख दिया कि मुस्लिम टारगेट हो रहे हैं, population में बिल आ रहा है उसमें मुस्लिम टारगेट हो रहे हैं, तो ऐसा सरकार क्या करे जो मुस्लिम टारगेट ना हो उस पर?
कहाँ से आते हैं?
देखिए सर, मैंने आपको पहले ही बताया। देखिए मैडम, हमारे देश ने अपना स्टेबल रेट अचीव कर लिया, अब इसकी population ग्रोथ कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अरे पागल भाई, ये तीन सवाल और लेते हैं, रुक जाइए।
मेरा सवाल आपसे और आपसे महोदय कि हमारे कुछ समय पहले एनआरसी का मुद्दा इतनी तेजी से बढ़ा था, और क्या आप ये बताइए, क्या हमारे देश में हमें ये पता नहीं होना चाहिए कितने लोग हमारे देश के सिटीजन हैं जो हमारे देश में रह रहे हैं? तो आप ये बताइए क्यों आप एनआरसी का मुद्दा दबाने पे लगे हैं और क्या आप क्यों नहीं चाहते कि एनआरसी लागू हो? ये किसी
हालांकि आज आज जनसंख्या पर debate है, लेकिन एनआरसी पर भी जवाब मैं ले लूंगी, जल्दी से।
मान्यवर, मेरा सवाल आपसे है कि आप कह रहे हैं कि bjp और rss हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर रही है, मगर आप ही के पार्टी के नेता हैं जो कहते हैं, जो बयानबाजी करते हैं कि 15 मिनट पुलिस हटा दो, 30 करोड़ 100 करोड़ को देख लेंगे, तो आपकी मानसिकता क्या है? और दूसरा मैं
मैंने तो उनको ऑफर दिया ही था कि मिरर के सामने खड़े हो जाइए सर, पता चल जाएगा आपको।
दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूं कि सर आप कह रहे हैं कि संघ क्या है और संघ को किसने सर्टिफाई करा है। संघ वो है जो 24 घंटे राष्ट्र की उन्नति के लिए सोचती है। संघ नशा है देशभक्ति का, जो गद्दारों को चढ़ेगा नहीं और देशभक्तों का उतरेगा नहीं।
आप, आपका नाम क्या है?
कुशाग्र गौड़।
कुशाग्र गौड़, आप क्या करते हैं?
बीजेएमसी फर्स्ट ईयर स्टूडेंट हूँ।
आप स्टूडेंट हैं, जर्नलिज्म सीख रहे हैं आपका संघ से कुछ जुड़ाव भी है?
जी। नहीं नहीं।
संघ संघ पर संघ पर आपने अलग से उसको बोलने दीजिए, क्या दिक्कत है आप लोगों को?
जो राष्ट्र हित में है
कुछ मत बोलो, सेकुलरिज्म।
अब कौन पकड़ के लेके आया इसे? हैं?
आज का जो भारत का युवा है वो देश हित में है, जो देश हित में बात करेगा युवा जनता उसके साथ है।
सुनिए सुनिए सुनिए,
और तीसरा मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि आप जी, आपसे कहना चाह रहा हूँ कि आप कह रहे हैं कि जी जो हिंदुओं का धर्मांतरण हुआ तो इसका प्रोसेस क्या है?
अब एक बात और रह गई थी, चलिए।
पूरे विश्व में यहूदियों का शोषण हुआ, केवल भारत में नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ हिंदू बहुमूल्य है, यहाँ हिंदू ज्यादा है इसलिए यहूदियों का शोषण नहीं हुआ।
भारत में तो हाँ।
पारसियों का भारत में शोषण नहीं हुआ, पूरे विश्व में शोषण हुआ। आज हिंदू ही हिंदुस्तान में बारह नौ राज्यों में माइनॉरिटी में है। आप उसका जवाब देंगे?
तो
ठीक है, चलिए अगला सवाल, एक सेकंड, एक सेकंड,
किसी पार्टी के फेवर में नहीं हूँ, किसी के अगेंस्ट में नहीं हूँ, मैं बायोलॉजिकली बात करूंगा। अगर किसी महिला के सात आठ बच्चे हैं तो ये उसके लिए भी अच्छा नहीं है और बच्चों के लिए भी अच्छा नहीं है। तो अगर संघ ने ये सजेशन दिया है कि ऐसा कानून आना भी चाहिए तो उसमें गलत क्या है? ये जवाब मैं चाहूंगा।
मैंने आपको पहले ही बताया। देखिए मैडम, हमारे देश ने अपना स्टेबल रेट अचीव कर लिया, अब इसकी population ग्रोथ कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए।
दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे लाल सब्सक्राइब को टच कर ब्लैक कर दें और बेल को टच कर ऊपर की बेल ऑन कर लें। फिर मिलेंगे किसी वीडियो में। जय हिंद।